हेलो नमस्कार। यदि आप लोग भी ग्रेजुएशन पास छात्र हैं, यदि आप लोगों ने भी अपना जो भी ग्रेजुएशन का कोर्स है वो कंप्लीट कर चुके हैं और अपने मुख्यमंत्री Kanya Utthan Snatak Pass 50000 Scholarship का इंतजार कर रहे हैं, जिसके लिए अभी ऑनलाइन अप्लाई का डेट आया नहीं है, लेकिन बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिसका लिस्ट में नाम नहीं होने के कारण वे यहाँ पे परेशान हो रहे हैं कि क्या हमारा लिस्ट में नाम नहीं आएगा या फिर हम अपना जो भी स्कॉलरशिप का लाभ है वो नहीं ले पाएंगे। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंटों का जो भी लिस्ट में नाम है, लिस्ट ऑफ एलिजिबल स्टूडेंट में नाम उसका शो नहीं कर रहा है, क्योंकि उनका जो भी डाटा है वो अभी तक अपलोड ही नहीं हुआ है, जिस कारण से उसका नाम शो नहीं करा। और वो बहुत सारे वैसे स्टूडेंट हैं जो परेशान हो रहे हैं कि जो भी डाटा है वो अपलोड नहीं हुआ है, तो क्या हम अप्लाई कर पाएंगे, 50,000 स्कॉलरशिप ले पाएंगे। तो इस वीडियो में हम आप सबको उसी के बारे में बात करेंगे। जितने भी स्टूडेंटों का डाउट्स है ये सारे डाउट्स उस इस वीडियो में क्लियर कर देंगे। तो सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को कंप्लीट वो कीजिए और जाना है कि आप सबका ऑनलाइन आवेदन कब से लिया जाएगा, क्योंकि मैंने आपसे पहले भी बताया था कि आप सबको नवंबर के लास्ट तक में ऑनलाइन अप्लाई का डेट शुरू हो जाएगा और आप सबका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन अभी तक कुछ यहाँ पे शुरू नहीं हुआ है, ना ही कुछ अपडेट आया हुआ है। तो आइए जानते हैं कि कब आप सबका ऑनलाइन अप्लाई होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं कि जितने भी स्टूडेंट ने अपना रिजल्ट यहाँ पे अपलोड नहीं किया गया वैसे स्टूडेंट को बता दें। सबसे पहले तो आप सभी को अपना जो भी लिस्ट ऑफ एलिजिबल में अपना नाम देखना है। यदि आप लोग का नाम इसमें आता है तो आप सबको कोई भी यहाँ पे टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आप लोग का ऑनलाइन अप्लाई का डेट आएगा तो आप सभी लोग ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। लेकिन वैसे स्टूडेंट के बारे में बात कर लेते हैं जो स्टूडेंट अपना जो भी सभी डॉक्यूमेंट अपने यूनिवर्सिटी में जाकर के जमा कर भी दिए हैं, उसके बावजूद भी उनका जो भी रिजल्ट है वो यहाँ पे देख सकते हैं रिजल्ट नोट प्रेजेंट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। जैसे ही वे रजिस्ट्रेशन नंबर और फाइनल मार्कशीट नंबर डालते हैं तो उनको यहाँ पे ये जो भी इंटरफेस है वो देखने को मिल रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं no record found, kindly visit your university and get your query resolve, only university can answer all the queries. यहाँ पे बताया जा रहा है कि आप सबको जो भी नो रिकॉर्ड डाटा फाउंड का जो प्रॉब्लम आ रहा है इसे आप सब लोग सॉल्व कराने के लिए अपने यूनिवर्सिटी में जा सकते हैं। इससे रिगार्डिंग जितने भी रिगार्डिंग है ये सारे जानकारी आप सबको यूनिवर्सिटी से ही मिलेंगे। क्यों आपसे का डाटा अपलोड नहीं किया गया ये फिर कब तक आपसे वो डाटा अपलोड किया जाएगा, तो ये सारे यहाँ पे डाटा के से रिलेटेड आपसे भी जानकारी है वो यूनिवर्सिटी में ही मिलेगी, ये यहाँ पे बताया जा रहा है। तो अब वैसे स्टूडेंट क्या करेंगे, तो सबसे पहले मैं बता दूं कि यदि आप लोग का लिस्ट में नाम नहीं दिया गया है तो आप सबको बता दें कि जो भी शिक्षा विभाग है उसके द्वारा यहाँ पे 30 नवंबर तक सभी का जो भी डाटा है स्टूडेंट पोर्टल पर अपलोड करने का जो भी निर्देश है वो दिया गया है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट है जिसका यहाँ पे डाटा अपलोड कर दिया गया लेकिन यहाँ पे शो नहीं करा, कंप्लीट नहीं हुआ है उसका डाटा अपलोड। तो सभी जो भी यूनिवर्सिटी है, जो उस उच्च शिक्षा विभाग है उसके द्वारा सभी को निर्देश दिया गया यूनिवर्सिटी को कि जितने भी स्टूडेंटों का बचा हुआ लिस्ट है वो 30 नवंबर के पहले पहले यानी कि 30 नवंबर तक उनका डाटा को जारी कर दिया जाए, लिस्ट ऑफ एलिजिबल स्टूडेंट में उनका नाम जोड़ दिया जाए ताकि वे ऑनलाइन आवेदन कर पाए। तो यदि आप लोग को यहाँ पे पहले से भी परेशानी हो रही है तो मैं आपसे बता दूँ कि 30 तक आप वेट कीजिए, आपसे का जो डाटा है वो यहाँ पे अपलोड हो जाएगा, लिस्ट ऑफ एलिजिबल में नाम शो करने लगेगा। ये जो भी नाम शो करेगा ध्यान दें वैसे स्टूडेंट का शो करेगा जिसका रिजल्ट 1/4/2023 से लेकर के 30/9/2023 के बीच में आया हुआ है, उसी का जो भी सिर्फ डाटा है वो अपलोड किया जा रहा है।
और वहीं बता दें कि यदि आप लोग इसमें इसको लेकर के ज़्यादा परेशान हो रहे हैं तो आप सभी लोग अपने यूनिवर्सिटी में जा कर के जो भी कॉन्टैक्ट है वो कर सकते हैं। यूनिवर्सिटी में बताया जाएगा कि आपसे जो भी डाटा है वो अपलोड किया गया है या फिर नहीं। सारा डाटा आप सभी के यूनिवर्सिटी में है, वहाँ से भी जा कर के पता कर सकते हैं। बात रही ऑनलाइन आवेदन का डेट, तो आप सबको बता दें कि आप सभी को बता दें जितने भी स्टूडेंट हैं बिहार के सभी यूनिवर्सिटी के द्वारा सभी यहाँ पे स्टूडेंट का लिस्ट अभी जारी नहीं किया गया, ना ही डाटा अपलोड किया गया कंप्लीट। इसी के कारण ऑनलाइन आवेदन यहाँ पे शुरू नहीं किया गया। तो अब आपसे का जो भी दिसंबर में आपसे का ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा, क्योंकि डाटा अपलोड नहीं होने के कारण इसलिए आपसे का ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट नहीं किया गया। और बहुत सारे वैसे भी स्टूडेंट हैं जिनके पास ओरिजिनल मार्कशीट नहीं होने के कारण वे ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पा रहे। तो सभी को ओरिजिनल मार्कशीट मिल जाएगा और डाटा अपलोड हो जाएगा, तभी आपसे ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट किया जाएगा। तो यहाँ पे एक्सपेक्टेड डेट बता दूँ कि आपसे का जो भी उम्मीद है कि दिसंबर माह में आपसे का ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएगा। तो आप सब लोग रेडी रहें, जैसे ही अपडेट आएगा तो मैं आप सबको सबसे पहले अपडेट करूँगा, जिससे कि आप सब लोग सबसे पहले ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। तो क्या क्या आपसे डॉक्यूमेंट लगता है मैं आपसे ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, यदि आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखे तो जाकर के चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। आज आप यदि आप लोग हमारे टेलीग्राम और WhatsApp के साथ नहीं जुड़े हैं तो जाकर के जुड़ जाइए, जिसका कि लिंक आपसे वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेरी के साथ। यदि आप लोगों का किसी भी प्रकार का क्वेरी है तो नीचे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। फिलहाल तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।